Universal Set. ठीक है, this is the last type of a set. Universal Set मतलब क्या हुआ? यूनिवर्सल मैं चीज़ बोलूँ तो आपने कहाँ से वर्ड आएगा? यूनिवर्स सुना है, ब्रह्मांड, this is our universe. ऐसी इमेज देखी है यूनिवर्स के? ये एक रिप्रेजेंटेशन है हमारे ब्रह्मांड का, यूनिवर्स का रिप्रेजेंटेशन है। इसमें ढूंढोगे ना, हम भी कहीं पर होंगे, मान के चलो यहाँ कहीं पर होंगे। यदि मैं इसको एनलार्ज करूँ इट विल लुक समथिंग, उसमें पता नहीं कितने सारे सोलर सिस्टम, ये क्योंकि जो साइज़ मैंने लिया है इट इज़ सो बिग, इसमें so many things, so many earth, sun, so many things are there. So universe का हमने एक छोटे से हिस्से को देख रहे हैं और उस हिस्से को भी देख रहे हैं ना, there are n number of planet, satellite, galaxy, so sun and so many things. तो यूनिवर्स, Universal Set जब हम बात करते हैं या यूनिवर्स की बात करें तो इसको Universal Set को हम हमेशा यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और उसके अंदर कुछ भी चीज़ देखेंगे तो हर चीज़ इस ब्रह्मांड का पार्ट है, right. So we can say यदि नंबर्स के फॉर्म में बात करें, मैथ्स में क्या होता है, यूनिवर्स क्या है, is is numbers, all are real numbers. तो उसके अंदर क्या हो सकते हैं, नेचुरल नंबर हो सकते हैं, इंटीजर हो सकते हैं, रैशनल नंबर हो सकते हैं। ये सारे नंबर्स एक रियल नंबर का पार्ट है। तो रियल नंबर, यदि खाली रियल नंबर बोलूँगा तो it is a Universal Set for numbers, जिसके अंदर हर चीज़ समाई हुई है, जैसे कि इस यूनिवर्स के अंदर सब कुछ समाया हुआ है। और इसमें भी आप ध्यान से देखेंगे ना तो बहुत सारी बॉडीज़ हैं, आपको बहुत सारे प्लैनेट्स दिख रहे हैं, सन दिख रहा है, but in between there is a spaces, there is a gap, there is an emptiness. तो बीच में खालीपन भी है, है कि नहीं? ऐसा नहीं है यूनिवर्स पूरा भरा हुआ है, तो there is a vacuum in between, right. तो सेम नंबर यदि मैं sets में भी हम बात करते हैं ना, तो हम ऐसी ही बात करते हैं। तो चलो हम यदि बात करते हैं कि हमने अभी पढ़ा था natural number is a subset of what, Z is integers, right. Z integers, all integers are subset of rational number, क्योंकि सब इंटीजर्स को हम रैशनल नंबर्स फॉर्म में लिख सकते हैं, क्योंकि डिनोमिनेटर हम वन होता है एक का, वो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो। तो यदि मैं ऐसे लेता हूँ कि एक मेरा पूरा यूनिवर्स है, यदि मैं बात करूँ रैशनल नंबर्स की, तो सारे रैशनल नंबर्स के अंदर दो तरह के नंबर्स आएंगे। एक उसके अंदर क्या आएंगे, इंटीजर्स, और इंटीजर्स के अंदर मैं बात करूंगा तो उसके अंदर मेरे को क्या मिलेंगे, नेचुरल नंबर्स। तो हमने क्या बोला, एक बड़े कैनवास के अंदर जो कि सारे रैशनल नंबर्स को बता रहा है, तो सब रैशनल नंबर के अंदर पहले आए जेड, सारे इंटीजर, और इंटीजर के अंदर आया नेचुरल नंबर। तो इस टाइप का हम डायग्राम बना सकते हैं जो कि एग्जैक्टली सेम है जैसे ये हम पूरे यूनिवर्स को दिखा रहे हैं। पूरे यूनिवर्स, यूनिवर्स के अंदर गए तो ये, इसके अंदर गए तो और, और यदि अर्थ पे आ गए, अर्थ के अंदर क्या है, we have sea and oceans and land and this and that, और उसके अंदर जाएंगे तो means we can, we can go inside and inside and inside, तो we can find many many things. हम बोल सकते हैं ना, earth is a part of solar system. आपका यदि एड्रेस लिखते हैं तो आप कैसे लिखते हो अपना एड्रेस? आप लिखते हो कि आपका नाम क्या है, then you will write you are son of so and so, then you write the quarter number, then you write, write the, uh, building number, then lane number, then city number, then city के बाद उसका पिन कोड, सिटी का पिन कोड क्या है, then you write the state, आप उत्तर प्रदेश में हो कि कर्नाटका में हो, right, then you write the country कि इंडिया में हो कि पाकिस्तान में हो, राइट। मान लो आप लेटर पोस्ट करना है, आपको लिखना होगा ना। अब मान लो ये लेटर जो पोस्ट कर रहे हो आप यूनिवर्स में कहीं से कर रहे हो, then you have to write earth, planet is earth. और यूनिवर्स में बहुत दूर से किसी और सोलर सिस्टम से करते हो, you will write the solar system number X Y Z, यदि हमारे सोलर सिस्टम का यदि कोई नाम है। And then if you are outside the galaxy you will write the galaxy Milky Way, right. तो क्या कह रहे हो, मीन्स एक के अंदर एक के अंदर कि गैलेक्सी के अंदर हमारा सोलर सिस्टम है, सोलर सिस्टम के अंदर हमारे अर्थ है, अर्थ के अंदर हमारा बहुत सारी कंट्रीज कॉन्टिनेंट हैं, कॉन्टिनेंट्स में बहुत सारी सिटी कंट्रीज हैं, कंट्रीज में सिटी है, सिटी के अंदर एक लेन है, राइट। उस लेन के अंदर पर्टिकुलर आपका घर बिल्डिंग है, बिल्डिंग में आपका एक घर है, घर के अंदर एक कमरा है, उस कमरे में आप रहते हो। So there is a direct relation, means सब एक दूसरे के सबसेट हैं। सो एग्जैक्टली यही चीज़ें डायग्राम फॉर्म में आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। और जब इस तरीके के डायग्राम रिप्रेजेंट करते हो कि एक ब्लॉक बनाते हो which represent a universal set, इस केस में हमने सपोज क्यू बोल दिया और उसके दो सबसेट्स हैं, दो sets हैं जो उसके पार्ट हैं, तो such diagram is called Venn diagram. ये एक, अ, साइंटिस्ट थे या मैथमेटिशियन थे, उनका नाम था जॉन वेन। इन्होंने इन डायग्राम्स को बनाया था। क्यों बनाया था? It is very easy to understand sets and subsets, बहुत ईजी होता है, राइट। इन्होंने कहा फॉर एग्जांपल यदि ऐसे आपको मैं बोलूँ कि एक ये यूनिवर्स है, Universal Set बोलूँ इस केस में, नंबर्स के केस में, तो एक Universal Set है जिसके अंदर ये नंबर सपोज डले हुए हैं, आपको जो दिख रहे हैं, तो 1 है, 9 है, 2 है, 3 है, 5, 7, 4, 6, 10, मीन्स 1 2 लेकर 10 तक नंबर दिए हुए हैं और दो सर्कल दिए हुए हैं, एक ये येलो वाला और येलो के अंदर एक पिंक वाला। तो if someone will ask you तो you will say you represent a set consist of number from 1 to 10। क्या ये सारे नंबर है यू के अंदर। यदि बोला कोई ए सेट बोलूँ तो ये ए कौन सा है, येलो वाला, तो आप बोलोगे इसमें कौन कौन से एलिमेंट है, you will write 2, 8, 10, 4, 6। तो ए के अंदर ये सारे एलिमेंट्स हैं, तो this is the set A. Similarly मैं ये लिख सकता हूँ कि बी जो पिंक कलर का है उसके जो सेट में जो एलिमेंट्स हैं आर 4 एंड 6, यही हैं दोनों। तो यदि ए, बी और यू इन तीनों के बीच में रिलेशन यदि हम देखें तो we can say A and B, A and B are subset of U, ये यू का पार्ट है, राइट। एंड बी के यदि बात करूं तो वो ए के अंदर है, तो B is a subset of A, this can be written. तो देखो कितना इजी हो गया, यदि मैं ऐसे लिखूं या डायग्राम में शो करूं तो in Venn diagram it is very easy to represent, okay.